Daily current news में अभी की खबर है Sachindra Nath Sanyal की पुण्यतिथि। आज यानी 7 फरवरी को प्रसिद्ध राष्ट्रवादी और स्वतंत्रता सेनानी Sachindra Nath Sanyal की पुण्यतिथि है। Sachindra Nath Sanyal क्रांतिकारी संगठन हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन के संस्थापकों में से एक थे। इनका जन्म 3 अप्रैल 1893 को बनारस में हुआ था। ये एक बंगाली ब्राह्मण समुदाय से थे। छोटी उम्र से ही स्वतंत्र और क्रांतिकारी विचार रखने वाले Sachindra Nath ने देश भर में युवाओं को प्रेरित किया। 1913 से भारत में ब्रिटिश राज के दौरान क्रांतिकारी विचारों को जागृत करने में उन्होंने प्रमुख भूमिका निभाई। इस दौरान उन्होंने पटना में अनुशीलन समिति नामक संगठन की एक शाखा की स्थापना भी की। ये रास बिहारी बोस के करीबी सहयोगी थे और गदर पार्टी की योजना का हिस्सा थे। इस योजना में शामिल होने के लिए उन्हें उम्र कैद की सजा हुई। अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में सेलुलर जेल में कारावास के दौरान 1922 में उन्होंने अपनी पुस्तक bandi jeevan लिखी। बाद में उन्हें कुछ समय के लिए जेल से रिहा कर दिया गया, किंतु पुनः ब्रिटिश विरोधी गतिविधियों में शामिल होने के कारण उन्हें अप्रैल 1927 में दूसरी बार सेलुलर जेल भेजा गया। द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान उन्होंने जापानी मदद से भारत को आजाद कराने का समर्थन किया। 1941 में भारत रक्षा अधिनियम के तहत उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया। इस दौरान उन्हें तपेदिक या टीबी की बीमारी हो गई, जो उनके लिए घातक साबित हुई। अंततः 7 फरवरी 1942 को उनका निधन हो गया।